हे गाइस वेलकम बैक टू दा चैनल और आज आ गया है न्यू वीडियो के साथ तो पहला अपडेट जो निकल के आ रहा है वह आ रहा है वैलोरेंट गेम से जैसे कि आप सबको पता था कि वैलोरेंट के इंडियन सर्वर्स आने वाले है तो फाइनली गाइस इंतचार बूरा ह हो गया है वैलोरेंट के इंडियन सर्वर्स कल हो चुकिया ऑफा सारे स्थीमेर्स इस पर इसे रिस्पांड भी किया है आपको भी stability को उनके servers की Indian ISPs के साथ match करके और कुछ time में couple of weeks में वो इस चीज़ को पूरा life कर देंगे maybe most probably यह act 3 तक आ जाएगा तो guys बस अब कुछ time का इंदजार रहे गया जब Valorant के Indian servers permanent हो जाएगे so guys next जो news निकल के आ रही है वो आ रही है PUBG related जैसे कि आप सबको पता है कि PUBG को बैन हुए आज completely एक मन्थ हो चुका है 2 September को PUBG बैन हुआ था आज 2 October है और recently में कोई update नहीं आया था कि PUBG की unbank का ये Indian version का ये PUBG का जीयो के ties के साथ तो काफी सारे players जो थे वो परिशान हो रहे थे कि PUBG वापिस आएगा कि नहीं आएगा जिसको लेकि उन्होंने TSM City सवाल पूछे थे कि PUBG कब तक वापिस आएगा या फिर कोई update दो तो TSM City ने इस चीज़ पर साफ बताया कि वो इसमें भी उतना ही जानते है जितना आप सब जानते हो उन्हें भी पहले ये लगा था कि PUBG जल्दी वापिस आ जाएगा ये सब जल्दी खतम हो जाएगा बट अब उन्हें लग रहा है कि इन सब चीज़ों में टाइम लगेगा और उनको भी इतना ही पता है जितना आप सब को पता है तो वो भी वेट कर रहे है कि कोई information आए और वो आप सब के साथ share करें अब third update जो आ रही है वो आ रही है game Among Us related जैसे कि आपको पता था कि अगर आप Update section पर अवे भी click करोंगे तो आपको ये pop-up आता है कि game Among Us plan कर रहा है Among Us 2 लाने का बट ऑन गाइस ये सब को उन्होंने अब cancel कर दिया है जो भी उन्होंने plan किया था Among Us 2 के लिए अब वो Among Us 1 में ही वो सब करने वाले हैं और Among Us 2 अब नहीं आ रहा है ये उन्होंने Officially Declare कर दिया अब बात करते हैं Update No.4 की जो कि आ रही है Game Fall Guys Related जैसे कि आप सब को पता था कि Nordwind Gaming का टूनमेंट चल रहा है जिसमें वो Influencers और Streamers को साथ लेकि एक टूनमेंट कर रहा है और उसके Week 2 की रिदल्स आ चुके है जिसमें टॉप किया Gamer Fleet, Sick Warrior और Hydra फ्लिक में अब इसमें से जो टॉप 6 प्लेयर्स है वो Week 3 में खेलेंगे जोकि होगा 7 October को सुख रंग्राचुलेशन टू आल दे विनर्स अब का इस नेक्स अपने जो निकल के आ रहे है वो आ रहे है 8-bit ठक डिलेटेड वो अपने Instagram पे एक giveaway कर रहे है जिसमें वो Corsair के Headphones और Keyboard को giveaway कर रहे है अगर आपको उसमें पार्टिसिपेट करना है तो आपको लिंक इफेक्ट कर सकती है जो इंडियन जाइंस है लाइक PTM, ShareChat, MakeMyTrip और भी बहुत सारे इंडियन स्टार्टप्स उनके जो CEO's है उन्होंने डिसाइड किया है अलायंस फॉर्म करने का जिसमें वो शायद इंडियन आप स्टोर का वर्जन लेके आने वाले हैं जैसे कि आप सबको पता है फिलाल Google App Store और Apple App Store है वैसे ही इंडियन आप स्टोर लाने का डिसाइड कर रही है बहुत सारे इंडियन टेक जाइंस वेकॉस यह फैसला उन्होंने किया जब गूगल ने न्यू पेमेंट पॉलिसी लेकि आए जिसमें उनकी न्यू पेमेंट पॉलिसी में उन्होंने ये बताया है कि अब डेवलपर्स को 30% देना पड़ेगा हर इन आप पर्चिसेस का as a tax तो गाइस यह थी आज की डेली गेमिंग न्यूस और अपडेट अगर वीडियो पसल दाए तो प्लीज मेक शूर तो लाइक शेर और सब्सक्राइब और थैंक यू फॉर वाचिंग बाए